नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सीमा स्वागत करती हूँ आपका मेरे channel tasty and delicious cooking में। आज मैं बनाने जा रही हूँ pyaj ke pakode, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। प्याज के पकौड़े जो कि बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छे लगते हैं, हर कोई खाना पसंद करता है इन्हें। तो आप भी बनाइए मेरी तरह प्याज के पकौड़े, ज़रूर बनाएँ। तो चलिए बनाते हैं प्याज के पकौड़े। यहाँ मैंने पाँच से छः प्याज ले ली हैं और उन्हें ऐसी स्लाइस में काटा है। आप भी बिल्कुल ऐसे ही काटना, इनसे पकौड़ों का स्वाद बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर मैंने एक बाउल भरकर बेसन ले लिया है, वो भी छान कर। प्याज को मैंने एक भगोनी में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसमें बेसन डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे, देखते हैं कितना बेसन इसमें मिलेगा। अच्छे से मिला। तो फिर किस किस को बारिश में पकौड़े खाना और बनाना पसंद है, मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। प्याज को अच्छे से मिक्स कर लिया है बेसन में। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिलाएंगे। थोड़ा सा पानी और डाल के इसको मिक्स करेंगे, फिर हमारे मसाले डालेंगे इसमें। यहाँ पर मैंने ली है दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच इसमें डाला है मैंने अजवाइन, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इससे इसमें कलर बहुत अच्छे से आता है। आठ से दस हरी मिर्च काट के ले ली है मैंने, उनको डाल लिया है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे। अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे हम। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, जो कि मैं डालना भूल गई थी, इसलिए बाद में डाल रही हूँ। आप तो सारे मसालों के साथ में ही डालें। हमारा बैटर अच्छे से घुल गया है। अब इसे हम 20 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि सारे मसाले आपस में मिलजुल जाएं और बेसन फूल जाए अच्छे से। 20 मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारा बैटर अच्छे से फूल गया है। अब इसमें एक सीक्रेट मसाला डालेंगे हम। ये है मिर-, हरी मिर्ची, धनिया और सौंफ का पेस्ट। इसे आप ज़रूर डालें। और एक और चीज़ डालेंगे, वो भी देखना। दो चम्मच दूध डालेंगे। इससे पकौड़े इतने स्वादिष्ट लगते हैं और बहुत ही कुरकुरे। आप ज़रूर डालना।
दोनों चीज़ों को डाल के अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर हमने लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है, उससे पकौड़े थोड़े कड़क हो जाते हैं, इसलिए सिर्फ हरी मिर्ची का इस्तेमाल किया है। हमारा बैटर पूरी तरीके से बनके तैयार है और अब हम इनसे पकौड़े तलेंगे। आप इसे इतना ही गाढ़ा रखें, ज़्यादा पानी डालेंगे अपन पतला हो जाएगा तो वो ज़्यादा ऑयल पिएगा। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल गर्म हो गया है, अब इसमें हम अपने पकौड़े तलेंगे। यहाँ पर मैंने सारे पकौड़ों को अच्छे से डाल दिया है। इन्हें करछी चलाते हुए पकाएंगे ताकि सारे पक सकें एक साथ। इन्हें हम गोल्डन होने तक पकाएंगे। और आपको ज़्यादा थोड़े कड़क पसंद हो तो, तो आप थोड़ा और पका लें, या सॉफ्ट पसंद हो तो थोड़ा कम पकाएं। हमारे पकौड़े अच्छे से पक गए हैं और हम अब इन्हें निकालेंगे। सारे पकौड़ों को निकाल लेंगे। ये देखिए हमारे पकौड़े बनकर तैयार हैं और अब इन्हें हम सॉस से खाएंगे। अगर आपको सॉस से पसंद हो तो आप सॉस से खाएं। ये तो मीठी चटनी से भी बहुत अच्छे लगते हैं, इमली की से, हरे धनिया टमाटर की चटनी से भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसलिए आपको जो कोई से भी पसंद हो उससे खाएं। मुझे तो सॉस से पसंद है, इसलिए मैं सॉस से खा रही हूँ। आप भी इस बरसात ज़रूर बनाएं pyaj ke pakode और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.